ये पूरी तरह से एक ऐसा प्लान था कि जम्मू के पूरी कल्चरल वैल्यू को ख़त्म किया जाए, जम्मू के पूरी कल्चरल वैल्यू को ख़त्म किया जाए। उन्नीस के बाद में जो मुहिमें चली थी कि डोगरों को एक गुलाम की तरह ट्रीट किया जाता था, वो आज भी बिल्कुल कंटिन्यू कंटिन्यूसली आज चल रही है। सरकारें अगर उनको प्रश्रय ना दें, उनको ताकत ना दें, तो उनकी कोई हैसियत नहीं है कि वो जम्मू को दबा सकें। जम्मू जम्मू का डोगरा इतनी जल्दी दबने वाला नहीं हूँ कि जो जम्मू को गुलाम बनाने का इनका हमेशा से रहता है, जम्मू को एक गुलाम की तरह ट्रीट करने का इनका जो तरीका रहता है, वही आज भी हमारे इन कलाकारों के साथ हुआ।
सत्य कहेंगे, सत्य लिखेंगे, सत्य चलेंगे।
मैं आपको बता दूं कि आप अब जब मेरे पास आए तो इससे ठीक पहले ही मैंने इस वाक़या को पूरे ध्यान से देखा है। वहाँ हमारे जो एक महान कलाकार हैं सुभाष ब्राह्मणु जी, तो उनको State Samachar ही उस, उनको कवर कर रहा था। तो ये बड़े ही एक अफसोस का विषय है कि हमारे जो हमारा डोगरा कल्चर है, हमारे डोगरा कलाकार हैं, जहाँ हमारा जो टैलेंट है, उसको उन्नीस के बाद में जो मुहिमें चली थी कि डोगरों को एक गुलाम की तरह ट्रीट किया जाता था, वो आज भी बिल्कुल कंटिन्यू कंटिन्यूसली आज चल रहा है। उसमें सुभाष ब्राह्मण जी का वक्तव्य मैं सुन रहा था जिस तरह से कि उसमें ज़बरदस्ती कुछ लोगों ने, मतलब कश्मीर के जो पिछलग्गू बने थे नेशनल यूथ फेस्टिवल के अंदर, उन्होंने जम्मू की जो कल्चरल जो टीमें थी, जैसे कठुआ से थे, रजौरी से थे, उधमपुर से थे, और मैं बता दूं कि ये वाली टीम जो थी लाटी से थी। पिछले चार दिनों से वो वहाँ पे प्रवास कर रहे थे और चार दिनों के बाद में उनको ये कहा जाता है कि आप जाइए, रिज़ल्ट आपको बाद में बता दिया जाएगा। मुझे बताइए कि ये किस तरह की व्यवस्थाएं रही होंगी और किस तरह का भेदभाव भेदभाव ये ये रहा है। मैं आपको स्पष्ट बता दूं कि जो जम्मू को गुलाम बनाने का इनका हमेशा से रहता है, जम्मू को एक गुलाम की तरह ट्रीट करने का इनका जो तरीका रहता है, वही आज भी हमारे इन कलाकारों के साथ हुआ। और सिर्फ कलाकारों के साथ ही नहीं, मैं बताऊं तो पूरे के पूरे जम्मू के अंदर आज गुलामी की पराकाष्ठा है, पूरे अपने पूरे चरम पे है। और पूरे संस्थानों के अंदर पूरे संस्थानों के अंदर वो लोग बैठे हुए हैं जो जम्मू के लोगों को गुलामों की तरह ट्रीट करते हैं, कश्मीर की, सिर्फ कश्मीर की बात करते हैं, मुस्लिम हेजेमनी की बात करते हैं। जिस तरह से एकजुट जम्मू हमेशा से इन चीज़ों का संज्ञान लेती है और हमेशा से पुरजोर तरीके से इस आवाज़ को उठाती है। जैसे आपने पिछले टाइम पे देखा होगा कि जैसे हमारे स्टेट बैंक के जो एस्पिरेंट थे, उनको सिर्फ इसलिए उस लिस्ट को क्वैश किया गया था क्योंकि जम्मू के लड़के ज़्यादा भर्ती हो रहे थे, जम्मू के लोगों के वहाँ पे ज़्यादा प्रेजेंस शो हो रही थी, इसलिए उस पेपर को ही क्वैश कर दिया गया, उस रिज़ल्ट को ही क्वैश कर दिया गया। जम्मू के अंदर ज़मीनों को लेकर देखेंगे, जैसे ज़मीन जिहाद की हम बात करते हैं, ठीक इसी तरह का एक जिहाद चलाया जा रहा है, जम्मू को गुलाम रखा जा रहा है, जम्मू की कल्चरल वैल्यू को ख़त्म करने का प्रयास हो रहा है, जम्मू की हर एक तरह की आवाज़ को दबाने का प्रयास हो रहा है। इसमें से सिर्फ मैं कश्मीर के नेताओं की बात नहीं करूंगा, जहाँ कश्मीर बेस्ड जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनकी ही बात नहीं करूंगा, इसमें केंद्रीय सरकारों का भी इसमें कम रोल नहीं है। केंद्रीय सरकारें अगर उनको प्रेशर ना दें, उनको ताकत ना दें, तो उनकी कोई हैसियत नहीं है कि वो जम्मू को दबा सकें। जम्मू जम्मू का डोगरा इतनी जल्दी दबने वाला नहीं है। लेकिन आज मैं आपको बता दूं कि जम्मू को एक कॉलोनी की तरह ट्रीट किया जाता है। यहाँ से वोट लेंगे, यहाँ से टैक्स लेंगे, यहाँ के लोगों को अपने हिसाब से इस्तेमाल करेंगे, लेकिन जब देने की बारी आएगी, नौकरियों में आपके पास कुछ नहीं है। कल्चरल वैल्यू ख़त्म करने का इतना बड़ा षड्यंत्र जो आज का जो एपिसोड था, ये सिर्फ एकमात्र उनको उसमें अवार्ड देने की या उसमें शामिल करने की बात नहीं थी। ये पूरी तरह से एक ऐसा प्लान था कि जम्मू के पूरी कल्चरल वैल्यू को ख़त्म किया जाए। इस तरह का एक जिहादी तंत्र, ये इसको ये कह सकते हैं कि आप एक और जिहाद की एक नई चीज़ आपके सामने है कि जम्मू को ध्वस्त करने के जो लगातार प्रयास हो रहे हैं उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कंटिन्यूसली इकजुट जम्मू जिसके खिलाफ लगातार, जिन चीज़ों के खिलाफ लगातार आवाज़ उठाता आ रहा है, तो आज उसमें ये एक और चीज़ आपके सामने आ गई, आपको बिल्कुल सामने दिख गया कि वो जम्मू को किस तरह से हर प्रपंच, हर तरीके से, हर षड्यंत्र के तहत जम्मू को आज की डेट में ध्वस्त करने का काम कर रहे हैं। तो मैं
राजेंद्र जी, राजेंद्र जी, अगर बात करें तो पिछले दिनों हमने देखा कि काफी जद्दोजहद की गई महाराजा हरि सिंह जी की छुट्टी के लिए। डोगरों ने काफी हद तक इसमें संघर्ष किया, स्ट्राइकिंग की। क्या छुट्टी तक ही सीमित था? अब इस तरह की जो हमारे साथ मतभेद हो रहा है जम्मू के डोगरों के साथ, तो इसके ऊपर क्या कहेंगे आप?
देखिए, जम्मू के साथ जो भेदभाव आप कह रहे हैं, बेसिकली ये भेदभाव नहीं है। जम्मू को गुलाम रखा गया, जम्मू को दोयम दर्जे का रखा गया है। जिस तरह से किसी मुस्लिम स्टेट के अंदर जो अदर कास्ट के लोग होते हैं उनको सेकंड क्लास सिटीज़न माना जाता है, ठीक ऐसा ही व्यवहार हमारे साथ किया जाता है। इसमें हमने एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़ी थी तीन सौ सत्तर पैंतीस ए के खिलाफ। एकजुट जम्मू ने बड़े बड़े सेमिनार किए थे। उस समय हमारा जो गोल था कि तीन सौ सत्तर पैंतीस ए टूटने के बाद जम्मू कश्मीर के अंदर हमें बराबरी का मौका मिलेगा, लेकिन जो जिन लोगों ने, जो सरकार केंद्र में आई, तो उसमें मैक्सिमम मेजॉरिटी लोगों ने इस मुद्दे पे उसकी 303 सीट दी थी, यही मुद्दा लेकर, जिसके दो ही बेस थे, एक राम मंदिर और 370। 370 35 ए के टूटने के बाद में जो उनको कदम आगे लेने थे, उनकी क्या मजबूरियां रही होंगी मुझे नहीं पता, इसका जवाब वही बेहतर तरीके से दे सकते हैं कि उनको, उन्होंने सबवर्सिव पॉलिटिक्स शुरू हो गई, पीछे कदम लेने शुरू कर दिए, पीछे खींचने शुरू कर दिए। सिर्फ उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, जैसे डीलिमिटेशन इन्होंने फज सेंसिस पे जानबूझ के की ताकि जम्मू एम्पावर ना हो सके, जबकि जबकि पॉपुलेशन के हिसाब से टोपोग्राफी के हिसाब से हर पैरामीटर पे जम्मू पचास सीटें डिजर्व करता था, लेकिन इन्होंने फज सेंसिस का आधार बना के जम्मू को सिर्फ तैंतालीस सीटें दी और कश्मीर को सैंतालीस। ये जम्मू को गुलाम रखने की ही मतलब एक दिशा में एक कदम था और उसी कदम के तहत पूरी की पूरी चीज़ें बिल्कुल इस तरह से हो रही है। बीजेपी भी उसमें पूरी तरह से शामिल है। जो जो चीज़ें पिछले समय में कांग्रेस करती थी, आज बीजेपी वही नीति, उसी सेम उसी नीति पे चल रही है, लेकिन जम्मू को धोखा दे रही है, जम्मू के पीठ पे खंजर घोंपा जा रहा है। तो आज उनकी सुभाष ब्राह्मणु जी की बात सुन के मेरे को बड़ा दुख हुआ कि हमारे वो जो कलाकार हैं, जो बड़ी विकट परिस्थितियों में इस विरासत को संभाल के लगातार प्रयास कर रहे हैं। मतलब ये कोई बड़े रिच रिच फैमिलियों से लोग नहीं है, ये बड़े छोटे छोटे गांव से आने वाले लोग हैं जिनके पास खाने को खाना नहीं है, लेकिन ये हमारी विरासत को संभालने वाले लोग हैं। और पिछले साल भी एक फेस्टिवल के अंदर ठीक ऐसा ही वाक़या एक सामने आया था, तो उस पर भी इन लोगों ने रात को बारह बजे के करीब मेरे को अप्रोच करी, तो वैसे करके अल्टीमेटली उन्होंने क्या किया कि उनके आइटम नंबर ही कैंसिल कर दिए जिन आइटम में उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। तो अपनी अपनी चमड़ी बचाने के लिए उन्होंने वो आइटम नंबर ही कैंसिल कर दिए। तो ये प्रयास जो लगातार हैं, ये तो हो ही रहे हैं, हमारे खिलाफ षड्यंत्र तो लगातार हो ही रहे हैं। अब जनता की जो ड्यूटी है, जनता को एकदम जागृत होना चाहिए, हमारे सब कलाकारों को इकट्ठे होके इस पर आवाज़ उठानी चाहिए। या बाकी जैसे एस्पिरेंट्स वगैरह हैं जो हमारे, जिस तरह से जेके बैंक के एस्पिरेंट्स थे, मतलब कुल मिला के ये बात करें कि जम्मू की जनता को पूरी तरह से उठ के खड़े होने का सही समय है। इसी समय खड़े होके एकजुट जम्मू के साथ कंधे से कंधा मिलाकर आगे निकले, ताकि हम जम्मू की लड़ाई बड़े स्तर पर लड़ सकें। उसी संदर्भ में हमारी आने वाले दिनों में जम्मू संकल्प यात्रा भी होने जा रही है। बड़ी जल्दी उसकी पूरी की पूरी जानकारी आपको देंगे और आप उसको पूरे तरीके से कवर भी करेंगे। Thank you.
राजेंद्र जी, जिस तरह से आपकी पार्टी की ओर से एक मुहिम चलाई जा रही है कि जम्मू को सेपरेट स्टेट बनाया जाए, क्या इस चीज़ का फायदा मिलेगा कलाकारों को या लोगों को?
देखिए, जम्मू अगर सेपरेट स्टेट होगी तो हमारी लेजिस्लेटरी अपनी होगी, हमारी सरकार अपनी होगी, हमारे अदारे, क्योंकि लोकतंत्र है तो लोकतांत्रिक जितने भी अदारे होंगे वो हमारे पास होंगे, तो फिर हमारी बात को कौन रोकेगा। इसलिए जम्मू का अलग स्टेट होना नीड ऑफ the our है। एक मतलब बहुत जल्द एकदम से वो कदम लेके जम्मू को एक अलग से स्टेट बनाया जाए। बाकी कश्मीर को जिन जिन चीज़ों को आपको अपने हिसाब से डील करना है तो वो आपकी सरदर्दी है, आपकी समस्या है, उस समस्या से आपको निपटना है, क्योंकि उसको इम्यून आपने किया, उसको पोषित आपने किया, तो उससे निपटने का काम भी आपका होना चाहिए।